असलाव अलेकुम फ्रेंट्स आज हम बना रहे हैं कैरेट का हलवा इसको हम अच्छे से तुरूप लिए अब हम एक कड़ाई में गी गरम करेंगे कड़ाई में हम 150 ग्राम गी दल लिए यह असली गी है अब हम इसमें गाज्र को घ्राई में हम 15 ली गाज्र केश्मला गचआय-ज़श्य गी में भुलआओं बन्लेंगे गाज्र का पानि अधांग सखे तक आधे अच्छे से पूरा भुलेंगे उसके बाद शकराट करेंगे पानी पूरा सुद्जाना गाजर काई जबी मिठा टेस्टी होता अच्छा भुन लेना गाजर को गाजर अच्छे से घी में नरम हो गए अब हम इसमें आट करेंगे आदा लिटर दूद चार इलेची का पौडर दूद्ध भी सुख जाना अच्छे से दूद्ध अच्छा सुख गए बाद हम इसमें शक्राइट करेंगे दूद्ध में दाल के भी अच्छे से हम गाजर को भूल लेंगे इसमें मैं 250 ग्राम शकर आट करें शकर का वीडियो क्लिप मिस हो गया 250 ग्राम शकर भी और थोड़ी ड्राइफूस आट करें अगर आप लोगों को शकर कम दीकी तो आप लोग फिल्ट से आट कर लीजिए शकर अगर आप शकर मिठा जाद खाते तो शकर आट कर लीजिए शकर का भी पानी पूरा सुख गे बाद हम इसे डिस ओड करेंगे थोड़े ड्राइफूस और आट करेंगे पूरा अच्छे से सुख्या बाद डिशॉट करेंगे आदा किलो गाजर को मैं पौर किलो शकर आट करी वह इस बराबर मेजरमेंट है शकर का बराबर है शकर वह अगर आप लोग ज्यादा खाते तो ज्यादा कर लीजिए गाजर का हलबा बनके रडी हो गया अब हम इसे डिशॉट करेंगे सर्दियों में यह गाजर हम भोग मिलते इससे बनाए तो बहुत टेस्टी होता अगर वह दुसरे औरेंज गाजर से बनाए तो कड़वा कड़वा होता इससे बनाना वह तेस्टी आता गाजर का हलबा बहुत मज़े का बनता अब हम इसे डिशॉट करेंगे मज़ेदार कैरेट का हलबा बनके रेडी हो गया अगर आप लोगों को यह कैरेट के हलबे की रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेर और हमारे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए शुक्रिया ठांक्स फॉर वाचिंग अला अफीस कि अधार कर्वार कि अधार के लो अगर आपेड़ार को सब्सक्राइब कर लोगो दरिए पस्टेखिऽा धिए भीस